तो आज सुबह नाश्ते में आपने कौन से विरोधी के खिलाफ सबूत जुटाए हैं?
नहीं, नाश्ता तो खाने के लिए ही करते हैं, क्योंकि जिंदा रहने के लिए नाश्ता करना जरूरी है। जब पार्लियामेंट की तरफ जाएंगे तो निश्चित तौर पर सोचेंगे कि किस विरोधी को करेंगे, और ऐसा नहीं होता है कि कोई सोच समझ कर मैं करता हूँ। वहाँ चीज़ें इस तरह से हो जाती हैं कि विरोधियों के ऊपर जूझना पड़ता है।
ऐसा क्या हो जाता है कि आपको विरोधी ही दिखते हैं, अपने पार्टी का कोई व्यक्ति कभी नहीं दिखता?
उसका कारण यह है कि हम जिस आइडियोलॉजी से हैं उस आइडियोलॉजी में हम हमेशा ये मानते हैं कि जो हमारी आइडियोलॉजी में है वो देशभक्त है, और जो बाहर के लोग हैं उनको इस देश की सभ्यता संस्कृति विरोधी जब उसके ऊपर आक्रमण करते हुए नजर आते हैं तो एक आइडियोलॉजिकल कमिटमेंट की तरह लगता है कि नहीं, इनको आईना दिखाना चाहिए, इनको रास्ता दिखाना चाहिए, इनको इतिहास भूगोल की जानकारी देनी चाहिए। इस कारण से विरोधियों के ऊपर जो है कूदना पड़ता।
तो इतिहास भूगोल की तो जानकारी दे दी, बंगाल की सांसद महुआ मोइत्रा से कौन सी दुश्मनी है?
मैं पंद्रह साल से सांसद हूं और मुझे लगता है कि कुछ ही सांसद ऐसे होंगे जिनका अक्रॉस the party line सबों के साथ बहुत ही व्यवहारिक और व्यक्तिगत संबंध है। जहां तक महुआ जी का सवाल था, महुआ जी इस देश में ये नहीं चल सकता कि आप एक तरफ जो है चोर हैं, भ्रष्टाचारी हैं, किसी का पैसा लेके किसी के खिलाफ अपने आप को जो है ईमानदार बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो डुअलिज्म था और उसमें बार बार बिना किसी कारण से दूसरे के भाषण को अपना भाषण बना लेना, आपको पता है कि उनके ऊपर जो है केस भी चल रहा है, जो उनका पहला भाषण था माना जाता है कि ओबामा का भाषण उन्होंने पूरा का पूरा कॉपी कर लिया। तो ये इस ड्यूलिज्म में जब मुझे दिखाई दिया कि संसद की गरिमा के लिए, संसद की प्रतिष्ठा के लिए, देश की सुरक्षा के लिए कोई सांसद यदि गलत काम कर रहा है, अपना I D दे रहा है, अपना पासवर्ड दे रहा है, अपना पूरा ईमेल दे रहा है, अपने सारे क्वेश्चन का अथॉरिटी दे रहा है कि आप कहीं से क्वेश्चन पूछो, क्योंकि हम यहाँ बिना फियर के क्वेश्चन पूछते हैं, तो उस आधार पर महुआ जी के खिलाफ हमने किया, उनके खिलाफ कोई व्यक्तिगत नहीं। और मेरा किसी भी सांसद के साथ, तो मेरा सबों के साथ बहुत व्यक्तिगत संबंध है। उन्होंने देश की सुरक्षा को चंद पैसों के लिए जो है गिरवी रखी, इस कारण से महुआ जी के खिलाफ मुझे जाना पड़ा।
जब आप संसद में बोलते हैं तो ऐसा लगता है जैसे महुआ जी के खिलाफ आज सुबह नाश्ता करके आए हैं और चाय पानी राशन लेकर तृणमूल कांग्रेस की सांसद के खिलाफ ही रहेंगे। सबूत क्या है ऐसे आपके पास? और क्या ये माने कि उनके लोग जो उनसे नाराज हैं वो आपको देते हैं सबूत?
मैंने आज तक अपना भाषण या अपना सबूत किसी के कहने पर नहीं लिया। सब रिसर्च, यदि मैं कोई भाषण देता हूं वो रिसर्च भी मेरा है और आवाज तो खैर मेरी है ही। मैंने आज तक महुआ मैत्रा के खिलाफ पार्लियामेंट में कुछ नहीं बोला है। आज तक एक शब्द का उपयोग मैंने महुआ जी के खिलाफ नहीं किया है। जो कुछ भी मुझे कहना था मैंने कमेटी ऑफ एथिक्स को कहा। कमेटी ऑफ एथिक्स ने जब मुझे विटनेस के तौर पर बुलाया तो जो प्रमाण थे वो प्रमाण मैंने दिए। हमने तो सत्रह अठारह ही उनके टूर के बारे में कहा था। अभी जो मेरी जानकारी आ रही है कि कम से कम चालीस पैंतालीस ऐसे टूर हैं जो उन्होंने दूसरों के पैसे पर किए, और वो सभी बिजनेसमैन।
कहती हैं सत्ता में आप हैं इसलिए आप सारे गुणा फेर करके उनके खिलाफ एजेंडा लेके चल रहे हैं, दोबारा जीत के आऊंगी और फिर जवाब दूंगी।
जीतना और हारना वो तो जनता तय करती है, लेकिन करप्ट हमेशा करप्ट ही होता है। लालू प्रसाद जी भी राजनीति में आज भी एग्जिस्ट करते हैं और मधु कोड़ा जी भी एग्जिस्ट करते हैं। और मैं आपको बताऊं कि जनता किस तरह से वोट करती है उसका भ्रष्टाचार से कोई लेना देना नहीं है। भारतीय जनता पार्टी के एक एम एल ए थे कर्नाटक में, उनके घर में जो है चालीस करोड़ का कैश पकड़ा। भारतीय जनता पार्टी ने कहा कि नहीं, मुझे इसको टिकट नहीं देना है, वो निर्दलीय खड़ा हो गया, जनता ने उसको जीता दिया। तो इसका मतलब ये थोड़ा है कि वो करप्ट नहीं है।
तो फिर आप भ्रष्टाचार को इतना मुद्दा क्यों बनाते हैं? फिर क्यों कहते हैं कि हम भ्रष्टाचार के खिलाफ हैं और हम ये हैं? फिर
हम भ्रष्टाचार के खिलाफ है, हमारी पार्टी भ्रष्टाचार के खिलाफ है। मोदी जी कहते हैं कि ना खाऊंगा ना खाने दूंगा। चुनाव का परिणाम जो भी हो उससे अपने को कोई फर्क नहीं पड़ता है।
ABP news आपको रखे आगे।